जो लोग शराब पीने के शौकीन होते हैं वो शराब पीने के लिए कभी बार तो या फिर कभी पब में जाते हैं। आपने भी अपने शहर में पब या फिर बार के बोर्ड देखे होंगे और हो सकता है कि आप भी बार या फिर पब में गए होंगे। बहुत से लोग बार या फिर पब में जाते हैं लेकिन उन्हें इसका मतलब नहीं पता होता है। क्या आप जानते हैं कि पब, बार या फिर क्लब में क्या अंतर होता है और ये सभी गेट टुगेदर प्लेस एक दूसरे से कितने अलग होते हैं? ऐसे में आज हम आपको पब, बार या फिर क्लब के बारे में बताते हैं। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। अगर बार की बात करें तो बार एक ऐसी जगह होती है जहां शराब बेचने की इजाज़त होती है, यानी उस स्थान पर शराब सर्व की जा सकती है और वहां बैठकर शराब पिया जा सकता है। बार के लिए भी खास अनुमति की आवश्यकता होती है और लाइसेंस मिलने के बाद ही यहाँ शराब सर्व की जा सकती है। बार में आप एक टेबल पर बैठ सकते हैं जहां आप बार टेंडर या फिर वेटर आपको आपकी डिमांड के आधार पर सिगरेट भेजता है। यहाँ खाने के लिए भी कुछ ऑप्शन होता है। अगर पब की बात करें तो पब एक पब्लिक हाउस की तरह होता है जहां अल्कोहलिक ड्रिंक सर्व की जाती है। यहाँ आपको होम लाइक वातावरण मिलता है जिसमें सब कुछ सेट नहीं रहता। जिस तरह बार में कुछ टेबल होती है और एक जगह बैठकर ही आपको शराब पीनी होती है, ऐसा पब में नहीं होता है। हालांकि पब में माहौल काफ़ी कुछ अलग होता है और वहाँ कुछ एक्टिविटी भी हो सकती है। आप भी थोड़ा डांस कर सकते हैं और वहाँ आपको कुछ आर्टिस्ट के द्वारा भी डांस देखने को मिल सकता है। इसके अलावा यहाँ कई तरह की एक्टिविटी भी हो सकती है। अगर क्लब की बात करें तो क्लब वो जगह होती है जहाँ काफ़ी ज़्यादा जगह होती है और एक डांस फ्लोर या फिर डांस स्टेज होता है। यहाँ ड्रिंक ऑर्डर भी कर सकते हैं या फिर काउंटर पर जाकर आप खुद भी ले सकते हैं। इनमें जाने के लिए एंट्री फीस देनी होती है। इसके अलावा मेंबरशिप के जरिए लोगों की एंट्री भी होती है और लोग काफ़ी लंबे समय तक एंजॉय करते हैं। I hope आपको बार, पब और क्लब के बारे में समझ में आ गया होगा। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा है तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलिए। तब तक के लिए आप सभी को मेरे तरफ से जय हिंद।